एरवाई एरवाई चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? एक दो तीन।
इस कहानी के जरिए हमारे साथ समुद्र की गहराई में गोता लगाइए। हम आपको समुद्र के अंदर प्रवाल भित्तियों यानी मूंगे की दीवारों के अनोखे संसार की झलक दिखलाएंगे। सागर की तलहटी में वनस्पतियों के बीच रहने वाले कई किस्म के बेहद अनोखे रंग रूप वाले सुंदर जीवों के अनूठे संसार को देख आप हैरान रह जाएंगे। कहानी का शीर्षक है Gahre Sagar Ke Andar। ओरिजिनली इंग्लिश में लिखी गई कहानी है Dive बाय Rajiv Eipe। इसका Hindi में अनुवाद किया है Rishi Mathur और खूबसूरत चित्र बनाए हैं Rajiv Eipe। ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है। ऊपर नीला आसमान और दूर तक सागर ठहरा, ठहरा शांत सुनसान। यही है गोताखोरी के लिए बेहतरीन दिन की पहचान। समुद्र की तली की अजब गजब दुनिया की सैर को निकले छोड़ा किनारा। बोट छोटी सही साहसिक अभियान हमारा। जहां हमें लगाना था गहराई में गोता, वहां पहुंच फिर से जांचा परखा सारा साज सामान। पैरों में पहने बतख के पैरों जैसे फिन और चेहरे पर मुखौटे जैसा गोताखोरी वाला मास्क चढ़ाया। हम जैसे ही पहुंचे पानी के अंदर, येलो बैक फ्यूजिलियर मछलियों के एक झुंड ने स्वागत किया पास आकर। एक बड़े से टेबल कोरल नाम के मूंगे के आसपास देखे किस्म किस्म के जीव अनेक। ओरिएंटल स्वीटलिप्स, पैरटफिश, बैटफिश जैसी मछलियां देखी आती जाती। एक खूबसूरत रंग रूप वाली न्यूडी ब्रैंक रही आसपास मंडराती। इस ट्रम्पेट फिश ने खुद को दूसरों की नजर से बचाने के लिए येलो टैंक के झुंड में अलग नजर ना आने के लिए अपना ही रंग बदल डाला। फिर भी क्या तुमने इसे आसानी से नहीं ढूंढ निकाला? अच्छा हुआ जो हम इस लायन फिश से दूर रहे, इसके कांटे चुभने से चढ़ सकता है जहर। सी एनोमोनी की आड़ में क्लाउन फिश को मिलती है छत जैसी छाया। बड़ी होशियारी से करती है उसकी रखवाली, लेकिन आखिरकार पास से उसकी तस्वीर खींचने का मौका हाथ आया।
हमने इस हनीकॉम्ब मोरे इल को क्लीनर रास से अपने दांत साफ करवाते हुए देखा। इन्हीं मछलियों के एक दूसरे जोड़े ने हमारी रगड़ाई सफाई करने में भी दिलचस्पी दिखाई। ट्रिगर फिश और सी अर्चिन भी थे वहां। हमने एक कोरल ग्रूपर को रीफ ऑक्टोपस के साथ लुका-छिपी खेलते भी देखा। इस खेल में ऑक्टोपस की जीत हुई। आठ पैरों वाले ये जीव जन्मजात बहरूपिये होते हैं। यूं पाइप फिश भी छुपने के लिए रूप बदलने में किसी से कम नहीं। क्या इस तस्वीर में दो घोस्ट पाइप फिश नजर आ रही है? समुद्र की तली में हमें व्हाइट टिप रीफ शार्क का जोड़ा भी आराम करते हुए मिला। ये मछलियां बड़ी जरूर होती है, लेकिन खतरनाक नहीं, इसलिए हम उन्हें ठीक से देखने के लिए उनके काफी पास तक जा पहुंचे। काफी देर तक ये हॉक्सबिल टर्टल मूंगे के कंकालों के जमाने से बनी दीवार यानी कोरल रीफ्स के आसपास भूख मिटाने के लिए एक बढ़िया सा स्पंज तलाशता रहा और हम इसका पीछा करते रहे। जब हम अपनी बोट पर लौटने के लिए ऊपर जाने लगे, तब उड़ान भरने के अंदाज में तैरती मेंटा रे ने दर्शन देकर हमें रोमांचित कर दिया। दो रिमोरा मछलियां इसके दोनों ओर साथ-साथ तैर रही थी। और जब समुद्र के अंदर सैर करते करते हमारा मन गया भर, तभी हमें ये ड्यूगोंग समुद्री घास चरती आई नजर। कितना मजेदार रहा समुद्र की तली की सैर का ये अनुभव। अब तो मुझे हमेशा गोताखोरी के मौके की रहेगी तलाश। कैसी लगी हमारी समुंदर में एक डुबकी? अब थोड़ी सी जानकारी। प्रवाल यानी कोरल ऐसे जीव है जिन्हें वनस्पति और जंतु दोनों माना गया है। बहुत छोटे-छोटे हजारों काई जैसे हरे नीले एल्गी यानी शैवाल इनके अंदर रहते हैं और इन्हें पनपने में मदद करते हैं। प्रवाल का कंकाल शरीर के अंदर नहीं बाहर होता है और इनके रंग रूप होते हैं अनेक। प्लैंकटन अनेक समुद्री जीवों के लिए भोजन का मुख्य स्रोत है। कई किस्म की काई जैसी वनस्पतियां, जीवाणु, दूसरे सूक्ष्म जीव और बड़े समुद्री जीवों के अंडे, लार्वे जो पानी की धाराओं में बहते रहते हैं, उन्हें ही प्लैंकटन कहते हैं। फेदर स्टार भले ही देखने में पौधों जैसे हो, लेकिन ये वास्तव में एक किस्म के जंतु यानी जानवर ही होते हैं। ये अपनी पंख जैसी दिखने वाली बाजुओं से पानी में बहते प्लैंकटन को पकड़ पकड़ कर चट कर जाते हैं।
पैरट फ़िश पैरट फ़िश के दांत तोते की चोच जैसे नज़र आते हैं। अपने बड़े और मज़बूत दांतों से ये मछलियाँ सख्त प्रवाल पर जमी काई खुरच कर खाती है। कुछ किस्म की पैरट फ़िश तो हरियाली के साथ थोड़ा बहुत प्रवाल भी खुरच कर खा जाती है। खुरच कर खाया हुआ प्रवाल इनकी आंतों से बाहर आते आते बारीक पिस चुका होता है और लहरों के साथ किनारे आकर खूबसूरत बीच यानी समुद्र तट की सफ़ेद रेत का हिस्सा बन जाता है। क्लाउन फ़िश और सी एनेमोनी हमेशा साथ रहते हैं, जैसे बने हो एक दूजे के लिए। क्लाउन फ़िश सी एनेमोनी के लहराते हुए डंक साफ़ करने का काम करने के साथ दूसरी मछलियों को उनकी ओर खदेड़ने की कोशिश करती रहती है, ताकि एनेमोनी उन मछलियों का शिकार कर सके। सी एनेमोनी भी क्लाउन फ़िश से बखूबी दोस्ती निभाते हैं, उन्हें डंक नहीं मारते और छुपने की जगह देकर दुश्मन से बचाते हैं। क्लीनर रास। छोटी छोटी मछलियाँ होती है जो बड़ी बड़ी मछलियों के शरीर से उधड़ी हुई खाल के टुकड़े और उन पर चिपके खून चूसने वाले परजीवियों को चट कर जाती है। बड़ी मछलियाँ इनकी रंगत और नाचने जैसे लहराती चाल से इन्हें पहचान लेती है और इन्हें नुकसान नहीं पहुंचाती। रीफ ऑक्टोपस दूसरों की नज़रों से बचने के लिए अपना रंग बदल लेते हैं, कभी चिकने और कभी खुरदुरे हो जाते हैं। ये रीफ यानी मूँगे की दीवार में बनी गुफाओं में रहते हैं या फिर समुद्र की तली में रेती में घुस जाते हैं। घोस्ट पाइप फ़िश आमतौर पर जोड़े बनाकर घूमती है। ये सिर के बल धीरे धीरे तैरती है और ज्यादातर समय समुद्री घास, प्रवाल या फेदर स्टार के बीच छुपी रहती है। रीफ ऑक्टोपस की तरह ये भी आसपास के माहौल को देखते हुए अपना रंग बदल सकती है। व्हाइट टिप रीफ शार्क, इनका शरीर पतला और सिर चौड़ा होता है। पीठ और पूंछ वाले पंखों के सफेद सिरे इनकी पहचान है। ये मछलियाँ रात को शिकार करती है और दिन भर सोती है। हॉक्सबिल टर्टल एक ऐसा समुद्री कछुआ होता है जिसका शरीर चपटा और कवच किनारों पर टेढ़ा मेढ़ा होता है और इसके मुँह की बनावट बाज की चोंच जैसी नोकीली और घुमावदार होती है। मेंटा रे बड़ी विशाल मछलियाँ होती है जिनके पंख पक्षियों के डैनों जैसे फैले हुए होते हैं। इनकी मदद से ये पानी के अंदर बिल्कुल बाज और गिद्ध वाले अंदाज में धीरे धीरे पंख चलाते हुए आगे बढ़ती है। कुछ मेंटारे के डैने तो इतने बड़े होते हैं कि एक पंख के सिरे से दूसरी तरफ़ वाले पंख के सिरे तक की दूरी तेईस फीट तक हो सकती है।
ड्यूगोंग। समुद्र में पाए जाने वाले सील, वॉलरस और व्हेल जैसे स्तनधारी जीव होते हैं। इनका पसंदीदा भोजन है समुद्री घास। खास बनावट वाले अपने थुथन नुमा मुंह से समुद्री घास चरते रहते हैं। इन्हें समुद्री गाय भी कहा जाता है।
आ, कहानी खत्म मुझे और एक सुननी है उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा। आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर। एरवाई एरवाई।